हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है ब्रांड न्यू KTM Duke 200 का New Model. जी हाँ दोस्तों, duke 200 का ये नया मॉडल है। duke 200 का आज के इस वीडियो में हम डिटेल रिव्यू करने वाले हैं दोस्तों। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप duke 200 के बारे में जानना चाहते हैं तो I think आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, क्योंकि मैं कोशिश करूँगा आपको डिटेल में इस बाइक के बारे में बताऊँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों ने इसका नया कलर ऑप्शन तो देख ही लिया होगा। कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा और काफ़ी बेहतरीन जो नया कलर ऑप्शन है दोस्तों duke 200 में ऑफर किया है। और ये जो कलर ऑप्शन है इसमें एक आपको एक ऑरेंज मिल रहा है, जो आप देख पा रही है ऑरेंज है, इसमें एक ब्लैक कलर भी आता है, वो भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। प्राइस के बारे में बात कर ले, ये एक्सशोरूम प्राइस आती है लगभग one lakh ninety six thousand, एक लाख छियानवे हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्सशोरूम प्राइस आएगी। On Road Price के बारे में बात करूँ तो ये On Road Price आ रही है दोस्तों मोटा माटी two lakh thirty two thousand, दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये On Road Price देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों टैंक डिज़ाइन जो है इस बाइक का काफ़ी सुपर्ब है और ये अपनी नई वाली 250 है, अपनी नई वाली 200 है, जिसमें जो ब्लू कलर टाइप का टैंक है उसमें भी मिला और इसमें भी कंपनी ने कुछ उस टाइप का जो ऑफर कर दिया है, जो कि अच्छा लगता है। और आप ये ऑरेंज देख पा रहे हैं 200 की बैचिंग, यहाँ पे आपको duke की जो बैचिंग है इसके नए ग्राफिक में आपको देखने को मिल जाएगी। तो नया कलर का आपका जो फर्स्ट इंप्रेशन रहा है भाई वो कैसा रहा है आप सच मतलब बताइएगा भाई। I hope आपको पसंद आया हुआ। बाकी सबकी अपनी अपनी पसंद होती है भाई, मुझे अच्छा लगा, हो सकता है आपको अच्छा ना लगे, हो सकता है किसी और को अच्छा लग सकता है, किसी और को अच्छा ना लगे, व्हाटएवर। बाकी आपको कैसा लगा आप वो बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के डिटेल रिव्यू में। मैंने आपको प्राइस बताई है, ऑन रोड दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये आती है। दो लाख बत्तीस हज़ार जो है ये On Road Price हमें देखने को मिलती है मेरे स्टेट एंड सिटी में। हो सकता है आपके सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका जो प्राइस है वो आपको थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। चलिए आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के डिटेल रिव्यू में। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं लेके चलता हूँ इसकी फ्रंट प्रोफाइल में। सबसे पहले मैं की ऑन करूँगा, जैसे की ऑन करूँगा आप देखेंगे फ्रंट में इसमें आपको सबसे पहले एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। दोस्तों मेन लाइट में ना इस बाइक में आपको फुली एलईडी लाइट आपको देखने को मिलती है। कंपनी ने मेन लाइट में इसमें आपको फुली एलईडी लाइट दिया है। लाइट की क्वालिटी, विजिबिलिटी, इल्यूमिनेशन आपको बहुत अच्छी मिलती है। आपको यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि duke जो है ना भाई, इसकी जो लाइटिंग दी है ना वाकई में भाई मतलब KTM वालों ने बहुत अच्छी दी है। टर्न सिग्नल लाइट वो भी आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलेंगे, तो काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी ने एलईडी टर्न सिग्नल लाइट भी इसमें ऑफर किया है। फ्रंट में इस बाइक में आपको 43 mm की यूएसडी यानी कि अप साइड डाउन सस्पेंशन आपको देखने को मिलते हैं। सस्पेंशन की जो क्वालिटी है वो भी इस बाइक में आपको बहुत अच्छी मिलेगी। फ्रंट में वन वन जीरो सेवेंटी, एक सौ दस सत्तर के आसपास का जो टायर साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाता है। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको बाइक में मिलेगा। अगर बात करें प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में आपको थ्री हंड्रेड एम एम, तीन सौ एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज है वो आपको इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। प्लस यहाँ पे आपको बाइब्री की जो बैचिंग है वो भी आपको मिलेगी। अब चलते हैं इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ। दोस्तों duke 200 में इंजन टाइप में one double nine point five C का liquid cool four stroke D U S C single cylinder जो इंजन है वो आपको दोस्तों इस बाइक में आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें इसके पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये बाइक मैक्सिमम पावर में 25 PS का पावर जनरेट करती है। लगभग इसमें आपको 19.3 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। यानी कि दोस्तों इस बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो आपको बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। और जाहिर सी बात है दोस्तों KTM है भाई साहब, कुछ मिले या ना मिले बट जो पावर है ना वो आपको बहुत तगड़ी देखने को मिले। और ये KTM ने हमेशा मतलब प्रूफ प्रूफ किया कि पावर हम अच्छा देते हैं। कूलिंग सिस्टम में लिक्विड कूल इंजन मिलता है, फ्यूल सिस्टम में एफआई आपको इसमें मिलेगा। दोस्तों ये छः गियर के साथ में आती है, नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच मिलता है, E twenty B S six norms वाला जो इंजन है वो भी आपको इस बाइक में मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है भाई, BS6 इंजन के साथ में जो है हमें ये बाइक देखने को मिल रही है, जिससे हमें समझ में आता है कि लेटेस्ट नॉर्म्स के इंजन है, लेटेस्ट मैन्युफैक्चरिंग इंजन जो है हमें इसका मिल जाता है। ठीक तो दोस्तों इस बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए अब दोस्तों बात कर लें इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। ये बाइक मिनिमम आपको लगभग 35 के आसपास का माइलेज ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को दोस्तों मेरे हिसाब से जो लगते हैं लगभग लगते हैं nine point five second. Top speed आपको इसकी 140 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको इसकी देखने को मिलेगी। मतलब टॉप एंड परफॉर्मेंस भी कंपनी ने यहाँ पे इसमें बहुत अच्छा दिया हुआ है। अब आते हैं दोस्तों इस बाइक के रियर प्रोफाइल की तरफ। बाकी फ्रंट प्रोफाइल आपने माइलेज, फ्रंट प्रोफाइल, इंजन आपने सारी अच्छे तरीके से जान लिया। रियर की जो टेल लाइट है दोस्तों आपको सबसे पहले आप देख पा रहे हैं ड्यूक की बैचिंग है, प्लस आपके जो ग्रैबलेस क्वालिटी बहुत अच्छी टेल लाइट मैं कह रहा था वो भी आपको यहाँ पे एलईडी मिलेगी। रियर में इस बाइक में आपको 150 60 के टायर साइज देखने को मिलते हैं। रियर में इस बाइक में आपको 230 mm की डिस्क ब्रेक मिलेगी जो कि single piston calip single calip single piston caliper. Rear में आपको जो सस्पेंशन आपको मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। एंड एग्जॉस्ट भी दोस्तों इस बाइक में आपको जो एग्जॉस्ट है वो आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट इस बाइक में देखने को मिलता है। एग्जॉस्ट की जो क्वालिटी है वो भी आपको इस बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। एग्जॉस्ट जो आपको इस बाइक में जो आपको बहुत अच्छा मिलेगा। और आप देख पा रहे हैं इसका जो डिज़ाइन है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। आप जैसे सीट देख पा रहे हैं बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिलता है, वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। सीट की फोम क्वालिटी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। प्लस आप इसका जो टैंक डिजाइन है आप देख सकते हैं कंपनी ने काफ़ी अच्छा टैंक डिजाइन दिया। यहाँ पे आपको ब्लू की बैचिंग देखने को, मतलब ब्लू कलर की टैंक आपको इसमें मिलेगी। चलते हैं स्पीडोमीटर की तरफ। सबसे पहले आप की देखिए इस टाइप का की आपको बाइक में मिलेगा। स्पीडोमीटर में दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो डिजिटल मीटर है आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। इसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंट टू एम्प्टी इंडिकेटर है, इंजन टेम्परेचर है, क्लॉक है, ये सारे फीचर आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। प्लस यहाँ पे दो स्विचेस दिए जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब फीचर वाइज भी ये बाइक बहुत अच्छी निकल के आती है। फीचर में भी आपको इस बाइक में कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। और आप देख पा रहे हैं ट्रिप वन ट्रिप टू सारे फीचर मिलेंगे। स्विचेस में पास से tunnel single left, horn, engine kill switch, self assist मिलता है। राइट हैंड साइड में आपको हाँ राइट हैंड साइड में engine kill switch plus self assist आपको बाइक में मिलेगा। सो ये था दोस्तों brand new KTM Duke 200 का detail specification review. I hope video अच्छी लगी। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।